जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। केंद्र सरकार की जो एक नई एक योजना आई है अग्निपथ, उसको लेकर देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं। यूपी, बिहार, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इन जगहों में खास करके ज़्यादा प्रदर्शन हो रहे हैं, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि इन प्रदेशों से लगभग 50% भारतीय जवान निकलकर सामने आते हैं। ऐसे में कई लोग हैं जिनकी की उम्मीदें टूटी हैं और इसीलिए इन प्रदेशों में ज़्यादातर ये प्रदर्शन और आंदोलन जो है वो देखने के लिए मिल रहा है। कल से शुरू हुआ ये आंदोलन आज भी बदस्तूर जारी है। लेकिन अब ऐसे में कांग्रेस पार्टी जो कि लगातार इस अग्नि अग्निपथ जो कि इनका एक नया स्कीम आया है इसका विरोध कर रही है, अब उसी के एक नेता इसके सपोर्ट में आ गए हैं। अब कहीं ना कहीं इसको कांग्रेस वाले अपने साथ हुए एक धोखे के रूप में भी देख रहे हैं। केंद्र सरकार की नई Agnipath yojana पर विरोध प्रदर्शन चल रहा है। कांग्रेस पार्टी के कई नेता भी योजना का विरोध कर रहे हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस के ही सीनियर लीडर manish tiwari ने पार्टी लाइन से अलग राय रखी। उन्होंने इस योजना को सरकार का एक सही दिशा में कदम बताया है। एक टीवी चैनल से बातचीत में तिवारी ने कहा कि इस वक्त देश को मोबाइल army यानी कि यंग army की ज़रूरत है। आप इसे पसंद करें या ना करें, लेकिन मुझे लगता है कि वन रैंक वन पेंशन योजना के चलते बढ़ता पेंशन का बोझ सरकार की काउंटिंग से आगे निकल गया होगा। तिवारी पहले भी कई मौकों पर पार्टी लाइन से अलग बयान दे चुके हैं। उन्होंने कहा कि तकनीकी और हथियारों पर अधिक खर्च करने की ज़रूरत होती है, ज़्यादातर पैसा इसी पर खर्च होता है। पिछले 10 साल में वॉर नेचर में बदलाव आया है और ये काफ़ी अहम है। इसकी अगर हम 30 साल पहले से तुलना करें तो मौजूदा वक्त में हमारी आर्म्ड फोर्स ज़्यादा तैयार है। आज हमारी army टेक्नोलॉजी और आधुनिक हथियारों पर अधिक निर्भर है। इससे ज़्यादातर लोग कम उम्र के हैं और ऐसी कंडीशन में army में इस तरह के सुधार की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। केंद्र सरकार की इस योजना का कांग्रेस लगातार विरोध कर रही है। योजना के विरोध में कई राज्यों में उग्र प्रदर्शन भी हुआ। Rahul gandhi ने भी इस मामले पर सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि ना कोई रैंक, ना कोई पेंशन, ना दो साल से कोई सीधी भर्ती, ना चार साल के बाद सिर्फ भविष्य, ना सरकार का सेना के प्रति सम्मान। देश के बेरोजगार युवाओं की आवाज़ सुनिए, इन्हें अग्निपथ पर चलाकर इनके संयम की अग्नि परीक्षा मत लीजिए प्रधानमंत्री जी। अब देखिए, विपक्ष का तो काम होता है सीधे तौर पर सिर्फ और सिर्फ जो सरकार चला रहे होते हैं उनके उनसे मतलब सवाल जवाब करना। अभी सवाल जवाब किस तरीके से आगे बढ़ जाते हैं ये बात कई बार कई लोगों को हैरान कर देती है कि यार जो एक अच्छी चीज़ होती है वो भी अच्छी नहीं रह जाती, क्योंकि लोग इतने घटिया तरह के सवाल खड़े करते हैं। अब देखिए, चीज़ें कई मतलब कई सारे लेवल पर अगर हम देखें तो चीज़ें ऐसे चलनी चाहिए जैसे कि एकदम स्मूथ रहे। भाई अगर कोई स्कीम आ रही है तो उसके बारे में पहले चर्चा की जा सकती है, लेकिन क्योंकि इसको लेकर भी कोई चर्चा नहीं हुई और अचानक से इसको बिना सरकार की तरफ से पूरी बातें बताएं पेश कर दिया गया, इसीलिए इतने ज़्यादा कन्फ्यूजन का माहौल खड़ा हो गया है। अब आप देखेंगे कि इसी माहौल का फ़ायदा कई सारी राजनीतिक पार्टियां भी उठा रही हैं और कई सारी क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टियां भी उठा रही हैं, और इसीलिए इतनी ज़्यादा उग्र प्रदर्शन भी देखने के लिए मिल रहे हैं। अगर सरकार को ऐसी कोई स्कीम लानी थी तो जाहिर सी बात है इससे काफ़ी लोगों का जुड़ाव होता है, तो उनको पहले ही सारी चीज़ें क्लियर कर देनी थी कि भाई ये चीज़ें स्कीम में हम लोग हैं और इस स्कीम के आ जाने से मौजूदा जो परिस्थितियाँ हैं उनमें ये बदलाव होगा। लेकिन सरकार ने बहुत बड़ी चूक कर दी और उन्होंने इस बारे में कुछ ज़्यादा बोला नहीं और वहीं पर ये सारी चीज़ें इसी तरह से बिखर गई। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।